नमस्कार दोस्तों, Progressive classes में आपका स्वागत है। आज मैं Bihar budget से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करूंगा, जो बिहार से रिलेटेड सभी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए अहम भूमिका निभाएगा। बजट से लगभग हर एक एग्ज़ाम में दो से तीन क्वेश्चन अवश्य आते हैं, तो ये हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। अच्छा, साथ साथ मैं बजट से के अलावा बजट में से संबंधित कुछ अन्य तथ्यों पर भी चर्चा करूंगा, जो कि प्रश्न के बाद आएगा। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 28 फरवरी 2023 को बिहार के वित्त मंत्री श्री विजय कुमार चौधरी ने किस नंबर का बजट पेश किया? तो यह सोलहवां नंबर का बजट इन्होंने पेश किया। लास्ट टाइम बीस सौ बाईस तेईस के लिए तारकिशोर प्रसाद, जो कि उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री भी थे, उन्होंने पंद्रहवां बजट पेश किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। वित्त वर्ष बीस सौ बाईस तेईस बीस सौ तेईस चौबीस के लिए बिहार का कुल बजट व्यय अनुमान कितना है? तो वह दो लाख इकसठ हज़ार आठ सौ पचासी करोड़ रुपया है। वहीं दो हज़ार बाईस तेईस के लिए जो बजट बजट था वह था दो लाख सैंतीस हज़ार छः सौ इक्यानवे करोड़ रुपया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं। बिहार के वित्तीय वर्ष बीस सौ बाईस बीस सौ तेईस चौबीस के कुल बजट व्यय अनुमान में बीस सौ बाईस तेईस की तुलना में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? तो यह दो लाख सैंतीस हज़ार छः सौ इक्यानवे से अगर दो लाख इकसठ हज़ार सौ पचासी में कंपेयर करेंगे और प्रतिशत निकालेंगे तो वह दस दशमलव दो जीरो प्रतिशत की वृद्धि नजर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। वित्तीय वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस में स्थापना एवं प्रतिबद्ध व्यय का बजट कितना अनुमानित है? तो वह एक लाख इकसठ हज़ार आठ सौ छप्पन करोड़ रुपया अनुमानित है। वहीं बीस सौ बाईस तेईस के लिए स्थापना एवं प्रतिबद्ध व्यय पर बजट अनुमान जो था वह एक लाख सैंतीस हज़ार एक लाख सैंतीस हज़ार चार सौ साठ करोड़ रुपया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वित्तीय वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस में सोलर लाइट के लिए कितना खर्च किया जाएगा? तो सोलर लाइट के लिए तीन सौ बानवे करोड़ रुपया खर्च किया जाएगा, तो इसको आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस में बिहार के कुल बजट में kul praptiya कितना है? तो kul praptiya जो है वह है दो लाख बासठ हज़ार पचासी करोड़ रुपया।
कुल प्राप्तियाँ के अंतर्गत राजस्व प्राप्ति और पूंजीगत प्राप्ति आता है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। राजकोषीय घाटा कितना रहने का अनुमान किया गया है? तो राजकोषीय घाटा जो है पच्चीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ दशमलव आठ तीन करोड़ रुपया रखने का, रहने का अनुमान किया गया है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि 2022-23 में यह जो घाटा था वह सकल घरेलू उत्पाद का दो दशमलव नौ आठ प्रतिशत था। तो ये आप ध्यान रखिएगा। राजकोषीय घाटा कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? तो वह दो दशमलव नौ आठ प्रतिशत रहने का अनुमान है। अगर आप <clears throat> इसमें मैंने आपको बता ही दिया कि अमाउंट में पच्चीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ रुपया है, तो ये इम्पोर्टेंट हो जाता हमारे लिए पच्चीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ करोड़ रुपया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। आत्मनिर्भर बिहार के साथ के सात निश्चय टू जो कि बीस सौ बीस पच्चीस के लिए चलाया गया था के अंतर्गत वित्तीय वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस में कितना बजट का प्रावधान है? तो यह पाँच हज़ार करोड़ बजट का प्रावधान है। पिछले बजट में भी इसके लिए पाँच हज़ार करोड़ रुपया का प्रावधान किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दस नंबर। वित्तीय वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस में राजस्व व्यय कितना अनुमानित है? तो वह राजस्व व्यय जो है दो लाख सात हज़ार आठ सौ अड़तालीस करोड़ रुपया अनुमानित है। दो हज़ार बाईस तेईस के लिए दो हज़ार बाईस तेईस में यह इससे कम था। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। वित्तीय वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस में पूंजीगत व्यय कितना रहने का अनुमान है? तो यह जो है चौवन हजार सैंतीस करोड़ रुपया रहने का अनुमान है। तो पूंजीगत व्यय रह, कितना रहने का अनुमान है? चौवन हजार सैंतीस करोड़ रुपया। यह आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। वित्तीय वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस में कुल राजस्व प्राप्ति कितना अनुमानित है? तो वह है दो लाख बारह हजार तीन सौ छब्बीस करोड़ रुपया अनुमानित है। वहीं वहीं दो हज़ार बाईस तेईस में दो हज़ार बाईस तेईस में यह जो था एक लाख छियानवे हज़ार सात सौ चार करोड़ रुपया अनुमानित था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वित्तीय वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस में राज्य को केंद्र सरकार से केंद्रीय करों में हिस्सा के रूप में कितना रुपये प्राप्त होने का अनुमान है? तो वह एक लाख दो हज़ार सात सौ सैंतीस करोड़ रुपया प्राप्त होने का अनुमान है। दो हज़ार बाईस तेईस में यह जो बजट अनुमान था, जो जो प्राप्त किया गया था, वह था इक्यानवे हज़ार एक सौ अस्सी करोड़ रुपया, जो कि पिछली बार से ग्यारह हज़ार पाँच सौ छप्पन करोड़ रुपया अधिक है। तो यह आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। वित्तीय वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस में राज्य को केंद्र सरकार से सहायक अनुदान के रूप में कितने रुपये प्राप्त होने का अनुमान है? तो वह है तिरपन हज़ार तिरपन हज़ार तीन सौ सतहत्तर करोड़ रुपया। तो यह भी आप ध्यान रखिएगा। अच्छा, इसमें देख लीजिए बीस सौ बाईस तेईस में जो था सहायक अनुदान के रूप में अंठावन हज़ार एक करोड़, अंठावन हज़ार एक करोड़ रुपया दिया गया था, जो कि इस बार की तुलना में, इस बार की तुलना में वो ज़्यादा था। तो कितना ज़्यादा था पिछली बार? चार हज़ार छः सौ तेईस करोड़ रुपया ज़्यादा था, या ऐसे बोल सकते हैं कि बीस सौ बाईस, बीस सौ तेईस चौबीस में बीस सौ बाईस तेईस की तुलना में चार हज़ार छः सौ तेईस करोड़ करोड़ रुपया कम दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। वित्तीय वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस में राज्य को कितने रुपये का लोक ऋण का शेष रहने का अनुमान है? तो वह है दो लाख छिहत्तर हज़ार एक सौ पैंसठ करोड़ रुपया। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस में बिहार का कुल बजट का सर्वाधिक व्यय किस विभाग में किए जाने का प्रावधान किया गया है? तो वह शिक्षा के लिए सर्वाधिक व्यय किया जाएगा। 2022-23 के लिए भी शिक्षा में ही ज़्यादा खर्च किया गया था, जो कि पिछले साल जो था सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत खर्च किया गया था। इस बार जो है fifteen point four five percent खर्च किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं सेवेंटीन नंबर। वर्ष 2023-24 में बिहार का कुल बजट का शिक्षा पर कितना खर्च किया जाएगा? तो वह अमाउंट के रूप में जो है वह चालीस हज़ार चार सौ इक्यावन करोड़ रुपया खर्च किया जाएगा।
तो ये आप ध्यान रखिएगा, पिछली बार उनचालीस हज़ार के आसपास था ये। एटीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, बीस सौ तेईस चौबीस में बिहार का कुल बजट का शिक्षा पर कितना प्रतिशत खर्च किया जाएगा? मैंने आपको पहले बताया ये पंद्रह दशमलव चार प्रतिशत, चार पाँच प्रतिशत खर्च किया जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आने की संभावना भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, उन्नीस नंबर, वित्तीय वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस के लिए राजकोषीय घाटे अधिसीमा कितने प्रतिशत निर्धारित की गई है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये तीन परसेंट निर्धारित की गई है। हो सकता है अगले एग्जाम में ये दिख जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वित्तीय वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस के लिए सड़क प्रक्षेत्र के लिए कितने खर्च किए जाएंगे? तो वह सत्रह हजार चार सौ सत्तासी करोड़ रुपये खर्च किए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, वित्तीय वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस के लिए स्वास्थ्य क्षेत्र में कितने खर्च किए जाएंगे? तो वह सोलह हजार नौ सौ छियासठ करोड़ रुपये खर्च किए जाएंगे। लगभग सत्रह हजार के आसपास, सत्रह हजार करोड़ रुपये के आसपास स्वास्थ्य में खर्च किया जाएगा। स्वास्थ्य में पिछली बार जो खर्च किया गया था वह पंद्रह हजार एक सौ सैंतीस करोड़ रुपया था। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वित्तीय वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस के लिए स्वास्थ्य क्षेत्र में कितने प्रतिशत खर्च किए जाएंगे? तो वह छः दशमलव चार आठ प्रतिशत खर्च किए जाएंगे स्वास्थ्य में। परसेंटेज के रूप में छः दशमलव चार आठ परसेंट हो गया, जबकि अमाउंट के रूप में सोलह हज़ार नौ सौ छियासठ करोड़ रुपया हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, वित्तीय वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस में पेंशन के लिए कितने प्रतिशत खर्च किए जाएंगे? तो वह पेंशन के लिए ग्यारह दशमलव दो चार प्रतिशत खर्च किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, वित्तीय वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस के लिए कृषि क्षेत्र में कितना आवंटन किया गया है? तो कृषि क्षेत्र के लिए तीन हजार छः सौ उनचालीस करोड़ रुपया आवंटन किया गया है, जो कि अगर परसेंटेज में देखें तो वह one point three nine percent के रूप में आवंटन है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, वर्ष बीस सौ तेईस चौबीस के अंत में लोक ऋण जो कि दो लाख छिहत्तर हज़ार एक सौ पैंसठ करोड़ रुपया अनुमानित है, जो जीएसडीपी का कितना प्रतिशत है? तो यह जीएसडीपी का लगभग बत्तीस परसेंट के आसपास है, बत्तीस पॉइंट एक फाइव परसेंट क्या का है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, विकास दर के मामले में वित्त वर्ष बीस सौ इक्कीस बाईस में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है? तो वह ten point nine eight percent वृद्धि दर्ज की गई। तो ये हमारा छब्बीस क्वेश्चन हुआ। अब इससे, अब इसके आगे बजट से संबंधित कुछ अन्य तथ्य हैं उसको भी देख लेते हैं।
पहला है, बजट का आकार पिछले दस सालों की तुलना में तीन गुना बढ़ा है। ये हमारे लिए important होता है, पिछले दस सालों की तुलना में तीन गुना बढ़ा है। नेक्स्ट है, तलाकशुदा मुस्लिम योजना के लिए पहले दस हज़ार रुपया दिया जाता था, उसके जगह पच्चीस हज़ार रुपये दिए जाएंगे। नेक्स्ट question है, अभी बिहार में बत्तीस प्रतिशत आबादी युवाओं की है, इसके लिए सरकार ने दस लाख युवाओं को रोजगार देने की योजना योजना है। नेक्स्ट देखते हैं, यूपीएससी एवं BPSC की तैयारी कर रही महिलाओं को सरकार ने आर्थिक सहयोग देने का ऐलान किया है, जिसके तहत यूपीएससी के यूपीएससी पास करने वाले महिलाओं को एक लाख रुपया, जबकि BPSC पास करने वालों के लिए पचास हज़ार रुपया की राशि दी जाएगी। अभी बिहार में फ़िलहाल चौदह सौ चौंसठ सौंस है, यानी गंगे डॉल्फिन को ही हम लोग सौंस बोलते हैं, तो चौदह सौ चौंसठ सौंस है और यह जो डॉल्फिन है यह नदी के प्रदूषण को नियंत्रित करता है, तो ये हमारे लिए important है। अच्छा, ये बिहार में जो चौदह सौ चौंसठ सांस है वो पूरा बिहार, पूरे देश का आधा है, तो ये भी आप important मतलब याद रख सकते हैं। मुजफ्फरपुर और पूर्णिया में खादी मॉलों की स्थापना की जा रही है। वहीं बिहार में सिक्स रोपवे परियोजना लागू की जा रही है। गया, जहानाबाद और कैमूर में इन पर काम चल रहा है। नेक्स्ट देखते हैं, सभी नगर निकायों में सम्राट अशोक भवन निर्माण कराए जाने की व्यवस्था की गई है। जीविका के अंतर्गत दस दशमलव चार पाँच लाख स्वयं सहायता समूह बने हैं, जिनको बोलते हैं एस एच जीज बोलते हैं इनको। नेक्स्ट देखते हैं, बासठ अस्पतालों में दीदी की रसोई का संचालन जीविका दीदी कर रही हैं। इक्कीस सदर अस्पतालों को मॉडल बनाने के लिए राशि स्वीकृत की गई है। आई जी I am S में बारह सौ बेडों का निर्माण किया जा रहा है, ये आप ध्यान रखेंगे। पीएमसीएच को विश्व विश्व स्तरीय बनाने का काम चालू है, इसके लिए 5,540 करोड़ योजना की स्वीकृति दी गई है। राज्य के 243 विधानसभा विधानसभा क्षेत्रों में एक एक अतिरिक्त प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और पांच स्वास्थ्य उपकेंद्र बनाए जाएंगे। बिहार के 10 लाख लोगों को रोजगार देने की योजना है। BPSC में उनचास हजार रोजगार दिए जाएंगे। पिछले डेढ़ दशक में सामाजिक सेवाओं पर 11 गुना व्यय बढ़ा, ये आप देख सकते हैं, पिछले डेढ़ दशक में 11 गुना व्यय बढ़ा है। पिछले पाँच वर्षों में, पिछले पाँच वर्षों जो कि 2017-18 से 2021-22 के दौरान कृषि और संबंध क्षेत्र में पाँच प्रतिशत की दर से बढ़ा है। नेक्स्ट देखते हैं, राज्य ने विकास दर के मामले में वित्त वर्ष बीस सौ इक्कीस बाईस में दस दशमलव नौ आठ प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की है। यह जो है औसत औसत से, राष्ट्रीय औसत से, जो कि राष्ट्रीय औसत जो है आठ दशमलव छः आठ प्रतिशत से अधिक है। वहीं आंध्र प्रदेश जो कि सबसे ज़्यादा टॉप पे रहा है, उसकी उसका विकास जो दर था ग्यारह दशमलव चार प्रतिशत था। वहीं राजस्थान का विकास दर ग्यारह दशमलव जीरो चार प्रतिशत था और बिहार तीसरे नंबर पे आता है।
बजट में सोलर लाइट के लिए तीन सौ बानवे करोड़ का प्रावधान किया गया है। अच्छा, कजरा और पिरपैंती में सोलर ऊर्जा परियोजना लगाए जाने का निर्णय किया गया है और नीचे मछली और ऊपर बिजली योजना पर भी काम शुरू है। जल जीवन हरियाली अभियान के लिए वर्षा जल संचयन करने वालों को होल्डिंग टैक्स पर पाँच प्रतिशत की छूट मिलेगी। कितने प्रतिशत की? पाँच प्रतिशत की छूट दी जाएगी। ये तो मैंने बता ही दिया है। भोजपुर, बक्सर और बेगूसराय में चिकित्सा महाविद्यालय बनाने की योजना है। पटना मेडिकल कॉलेज अस्पताल को विश्व स्तरीय अस्पताल बनाने के लिए 5,550 करोड़ की राशि स्वीकृत की गई है। दो पॉलिटेक्निक संस्थानों की स्थापना की जाएगी, की गई है, ऑलरेडी कर, कर दिया गया है। अभियंत्रण महाविद्यालय के स्नातक स्तर पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई और डाटा साइंस नवीनतम विद्याओं में पाठ्यक्रम शुरू किया गया है। प्रशिक्षक छात्रों को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए 20 इंडस्ट्रीज पार्टनर्स को चिन्हित किया गया है। ये आप इंपॉर्टेंट है, ये आप देख सकते हैं। वर्ष बीस सौ बाईस, बीस सौ बीस इक्कीस में प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद के लिहाज से 38 जिलों की रैंकिंग में तीन सबसे समृद्ध जिले में कौन-कौन है? पटना, बेगूसराय, मुंगेर है। वहीं सबसे निचले में आ जाते हैं तीन सबसे गरीब जिले में शिवहर, अररिया और सीतामढ़ी। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार में रोड का जो है घनत्व बढ़ा है, वो वह अभी तीन लाख तीन हजार एक सौ सड़सठ वर्ग किलोमीटर प्रति वर्ग किलोमीटर है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। और लास्ट है, सोलह वर्ष में स्वास्थ्य में ग्यारह गुना खर्च बढ़ाया गया है, जबकि शिक्षा में आठ गुना खर्च बढ़ाया गया है। तो धन्यवाद दोस्तों, आप चैनल को सब्सक्राइब करें।